मेरे प्यारे देश्वासियों, पिछले कुछ महनों से पूरे देश ने एक जूट होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है, उसने अनेक आशंकाओं को गलत साबित कर दिया है। आज हमारे देश में रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहतर है। साथ ही हमारे देश में कोरोना से मुर्त्य दर्भी दुनिया के जाधातर देशों से काफी कम है। निश्चित रुप से एक भी व्यक्ति को खोना दुखत है। लेकिन भारत अपने लाखों देश वाशों का जीवन बचाने में सफल भी रहा है। लेकिन साथियों कोरोना का खत्रा टला नहीं है। कई स्थानों पर यह तेजी से फैल रहा है। हमें बहुत ही जादा सतर्क रहने की जरूरत है। हमें यह ध्यान रखना है कि कोरोना अब भी उतना ही घातक है जितना शुरू में था। इसलिए हमें पूरी सावधानी बरतनी है। चहरे पर मास्क लगाना या गमचे का उप्योग करना, दोगज की दुरी, लगातार हाथ धोना, कहीं पर भी थूंकना नहीं, साफ सफाई का पूरा ध्यान रखना, यही हमारे हत्यार हैं जो हमें कोरोना से बचा सकते हैं। कभी कभी हमें मास्क से तकलीफ होती हैं और मन करता हैं कि चहरे पर से मास्क हटा दें। बाचित करना शुरू करते हैं, जब मास्क की जरुरत होती हैं जादा उसी समय मास्क हटा देते हैं। ऐसे समय मैं आप से आगर करूँगा। आठ आठ दस दस घंटे तक मास्क पहने रखते हैं। क्या उनको तकलीफ नहीं होती होगी। थोड़ा सा उनका स्मर्ण कीजिए, आपको भी लगेगा कि हमें एक नागरिक के नाते, इसमें जराबी कोता ही न बरतनी हैं, न किसी को बरतने देनी हैं। एक तरफ हमें कोरोना के खिलाब लड़ाई को पूरी सजक्ता और सतर्क्ता के साथ लड़ना है। तो दूसरी और कठोर महनत से व्यवसाय, नोकरी, पढ़ाई, जो भी कर्तवे हम निभाते हैं, उसमें गति लानी हैं, उसको भी नई उंचाई पर ले जाना है।